इस वीडियो में मैं आपको हिंदी और इंग्लीश में पत्र लिखना बताऊंगा तो सबसे पहले हिंदी और इसके बाद इंग्लीश तो पहले है चार दिनों की छुट्टी की मंजूरी हे तु अपने प्राचारिये को एक आबेधन पत्र लिखिए तो चलिए शुरू करते है सिवा में प्राचारिये महोद है यहाँ पर अपने विद्याले का नाम देंगे जैसे कि हम अपने विद्याले का नाम दिये हैं मद्द विद्याले बुडवा और डिश्टी का नाम देंगे खगरिया महस है आदर के साथ मुझे कहना है कि मैं तेज बुखार और ठंड से पी तो यहां पर आप लिख सकते हो आप मैं आपसे प्रार्थना करती हूं कि मेरा दिनांक एक जनवरी 20 यहां पर आप एयर दे सकते हो जो भी एयर हो एक जनवरी 2020 या एक जनवरी 2021 से पांच जनवरी 20 तक चार दिनों की छुटी मनजूर किया जाए इसके लिए मैं आपका आभार तो सरू करते हैं जैसे की तू दा प्रिंसपल यहां पर अपने स्कूल का ना मुदिल स्कूल बुडबाख गर या Sir With due respect I beg to say that I am suffering from high fever and cold So I would not be able to attend school I request you to grant me leave for 4 days From 1 January यहां पर date लिख सकते हो 2021 to 5 January 2021 I shall be obligate to you for this यहां पर अपना नाम Your opt-in day mark class 5 role number 12 अपना role number class और यहां पर दिनाम तो यह था application पत्र को कैसा लगा वीडियो आप comment box में जरूर लिखें और वीडियो को like करें धन्यवार अपना है ले थाओ, यहां पर शाम